दोस्तो अगर आप भी confused है कि आपको एक fire tv लेना चाहिए यह एक android tv तो यह वीडियो आपके लिए काफी helpful होगा क्योंकि इस वीडियो मैं आपको बताऊँगा कि इन दोनों के बीच में क्या difference रहता है look and feel कैसा लगता है दोनों operating system का तो चलिए दोस्तो बिना time wish के वीडियो इंस्टॉल करेंगे यहां आपको सारे apps दिखेंगे यहां recommendation भी आपको दिखते हैं जिदो देखिए आपने जो जो apps इंस्टॉल कर रखी है तो इनके recommendation भी दिखते हैं जैसे नए नहीं कोई भी movie आई है यह सब दिखते हैं पर इसका user interface उतना ज्यादा अच्छा नहीं होता जितना fire tv क्या होता है तो अभी बेरे पास इसी बे fire tv stick है जिसमे fire tv OS है तो मैं अभी वो करक करके दिखाता हूं यह देखिए fire tv stick यह fire tv OS पर बेस रहती है यह देखिए इसका user interface कुछ इस तरीके के दिखता है अगर आप एक fire tv लेंगे तो आप जैसे ही home screen पर आएंगे तो आ recommendations भी काफी अच्छे आते हैं यह दो देखिए अभी मैं स्क्रोल कर रहा हूं तो जितरी भी एप से उससब के recommendation देता है तो दोस्तों अब question यह है कि आपको fire tv लेना चाहिए या आपको android tv लेना चाहिए तो दोस्तों देखिए आप कोई भी ले सकते हैं मेरे साब से पर जो software updates updates है वो आपके fire tv में अच्छे आते हैं और गूगल का android है उस पर भी अच्छे आते हैं पर recommendation है वो आपको fire tv पर ज्यादा अच्छे लगते यूजर इंटरफेस है देखने में look and feel है suggestions है ज्यादा अच्छे आते हैं तो आप एक fire tv ले सकते हैं recently भी redmi का fire tv लाउंच हुआ है 32 इंच की रेंज में और बड़े बड़े अच्छे च्छे टीवी है उसमें fire tv रहता है तो आपको look and feel अगर अच्छा चाहिए तो आप fire tv क्यों जरूर से जा सकते हैं कोई भी इसमें problem आपको नहीं होती है आप android लेंगे उसका थोड़ा recommendation उतने ज्यादा मुझे अच्छे नह लीजे मिलता हो अपसे नेक्स्ट वीडियो में